कॉंग्रेस अद्धेक्ष राहूल गांधी के गड़ अमेठी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के राफेल विमान को लेकर दिये गए बयान पर बाउजन समाज पार्टी के सुप्रीमो मायावती ने निशाना साधा है मायावती ने कहा कि जब राफेल विमान लड़ाई में काम आ सकता है तो पिछले पांच वर्षों के शासनकाल में एक भी राफेल विमान क्यों नहीं भारती बेड़े में शामिल किया गया बता दें कि अमेठी में पियम नरिंद्र मोदी ने कहा था हमारी सरकार में ही पहला राफेल उड़ेगा लोग वर्षों तक राफेल विमानों के सौधे पर बैठे रहे और जब सरकार जाने की बारी आई तो उसको ठंडे बस्ते में डाल दिया प्रधान मंत्री ने कहा कि उनकी सरकार आई और डेड़ साल के भीतर सौधे पर मुहर लगाई गई और कुछ ही महनों में दुश्मन के होश उड़ाने के लिए पहला राफेल विमान भारत के आसमान में होगा राफेल विमान को लेकर दिये गए पीम मौदी के बयान पर भाउजन समाज पार्टी की सुप्रिमो मायावती ने ट्विट करते हुए लिखा है कि पीम मौदी का रैलियों में कहना है कि पाक के साथ लड़ाई में राफेल विमान बहुत काम आ सकता था ऐसी बात थी तो पिछले पांच वर्षों के इनके शासन में एक भी राफिल विमान क्यों नहीं भारती बेड़े में शामिल किया गया बिजेपी द्वारा भी देश की रक्षा वस रक्षा के साथ ऐसा खिलवाड क्यों